तीरी जुले के भिलंगना विकासखंड की नैलचामी पट्टे से थार्ती गाउं में आज सुबह अतिवृष्टी से नुकसान के खबर है नैलचामी गाड में आये उफान के कारण घाटी के गाउं में कई हेट्रिय अक्रिशी भूमी बहने के साथ ही फस्ले नस्ठ हो गई कई पेज अलाई ने निर्वाना धीन थार्ती चिर्विटिया मोटर मार्क वबना पुल और थार्ती वभटवाड़ा गाउं में तीन पुलियक शतिगरस होने की सूचना है पूरे एक श्रेत्र में लोग दहशत में हैं लेकि सुखद ये रहा कि किसी भी तरह की जन्हानी नहीं हुई है सूचना मिलने पर पहुंची प्रशासन की टीम ने निश्ले इलाके से ग्रामिडों को सुरक्षे दिस्थानों पर पहुंचा दिया है दोफेर जिला मुख्याले से टीहरी के डियम सौरव गहरवार भी मौके पर पहुंचे और हालात का जायजा लिया हमारे चेत्र में बादल फट में से सुबह सवा साथ बजे के करीब बादल फटा है उसे पूरे छेत्र में लगवग 30 किलोमेटर जो घंसालिया और चिरबटिया के बीच जो हिस्सा पूराय पट्टी नेल चामी का पड़ता है उसमें पूरी देवियाबदा आई है और पूरी सिंचित जो खेती है पूर रूप से छतिग्रस हो गई है पूरी खड़ी फसल लोगों की खत्म हो चुकी है इस तरह से मतलब जाईगी जो नहरे हैं पीजली उजनाए हैं और उसके साथ साथ कुछ पैदल पुलिया है उन रूप से छतिग्रस हो गई है दूसरी ओर टिहरी जिले की नैल चामी पट्टी से सटी रूदर प्रयाग जिले के जखुली विकासखंड में भी अत्यवरिष्टी से नुकसान की खबर है जानकारी के अनुसर विकासखंड के तियुंकर, घरडा, मखेट, पैयाताल, लॉंगा, सकलाना, कोटी, पाली, कुराली, फ्लोट, जाखाल, सबित कई गाउं में ग्रामेडों की कई नाली कृशी भूमी बह गई है रुदर प्रियाग प्रशासन की और से जानकारी दी गई है कि रहात इवं बचाओ कारे और नुकसान का जाइजा लेने के लिए सुबह से ही राज़सोर विभाग NDRF और DDRF की टीमों को क्षेतर में भीज़ दिया गया था जखोली के SGM परवन अंदराम ने बताया है कि लुठिया गाउं में एक मकान को मलवाने से नुकसान पहुंचा है यहां से समद्धित परिवार को अन्य तर्शिफ्ट कर दिया गया है इसके साथ ही दो तीन अन्य मकानों को भी खत्रा उत्पन हुआ है शित में नुकसान का आकलन किया जा रहा है उन्होंने बताया कि इक्षति ग्रस्ट सडकों को ठीक कराकर यातायाद सुचारू करने का प्रयास भी किया जा रहा है कुल आठ गाउं भूस खलन से प्रभावशा है